So hey guys, I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे। मैं हूं AWANISH और आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel military and sainik school updates में। गाइस आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं Sainik School Ambikapur के बारे में। यस गाइस, आपने इस स्कूल का नाम बहुत बार सुना होगा, तो जान लेते हैं कि स्कूल है कैसा। अगर आप इस video को वॉच करते हैं तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि स्कूल में आपको फॉर्म भरना चाहिए या कैसी पढ़ाई हो रही है या फैसिलिटीज़ कैसी दी जा रही हैं या आपको स्कूल के बारे में और कुछ भी जानना हो। एवरेज मेरिट भी बताऊंगा इस video में, ताकि आपको इतना डाउट क्लियर हो जाए कि हाँ, इसका मेरिट के हिसाब से आपका बच्चा जो है आ, पेपर में नंबर ला सकता है और वो पास हो सकता है। एंड सीट्स भी बताऊंगा कि स्कूल में सीट्स कितनी अवेलेबल है क्लास सिक्स के लिए एंड क्लास नाइन्थ के लिए। तो जुड़े रहिए इस video के साथ एंड स्टार्ट से एंड तक देखिए ताकि आपको ये सब इन्फॉर्मेशन पता लग पाए। एंड अगर पहली बार हमारे YouTube चैनल पे आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही और भी Sainik school के वीडियोज़ हमारे YouTube चैनल पे आती रहती हैं या फिर आएंगी, आते रहती हैं और आएंगी भी। ऐसे ही करके आप हमें सपोर्ट कीजिए और हम आपके लिए वीडियोस बनाते रहेंगे। एंड इस video में बहुत ही मेहनत लगी है, इसमें हमने ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है एंड उसके बाद जो है मैं आपको बता रहा हूँ स्कूल के बारे में। तो लाइक ज़रूर से कर देना, कोई डाउट हो तो कमेंट करना, और कोई भी डाउट हो या अच्छी लगे video तो कमेंट ज़रूर करना एंड अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करना। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। Sainik School Ambikapur जो कि छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है एंड ये स्कूल 1 सितंबर 2008 को इस्टेब्लिश हुआ था, इसका उद्घाटन हुआ था, वो तब से स्टार्ट हो गया था चलना। एंड uh, इसका जो मोटो है वो है चरैवेति चरैवेति, ये इसका मोटो है जो कि एक संस्कृति वर्ड है। एंड uh, अब मैं इनके uh, आपको प्रिंसिपल एंड वाइस प्रिंसिपल के नाम बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि जो इसके प्रिंसिपल एंड वाइस प्रिंसिपल हैं वो दोनों ही वुमेन हैं। ये बहुत ही गर्व की बात है कि ये दोनों ही वुमेन हैं। तो इनके प्रिंसिपल हैं कर्नल मिताली मधुमिता एंड इसके वाइस प्रिंसिपल हैं lieutenant colonel Renu Yadav. And facilities की बात की जाए तो फैसिलिटीज़ में यहाँ पे आपको hostel, clothes, study material, foods और ट्यूशन की भी फैसिलिटी मिलती है आपको। खेलने की भी फैसिलिटी आपको पूरी मिलती है। क्लोथ्स में आपको जो नाइट ड्रेस वगैरह और जो स्कूल यूनिफॉर्म वगैरह होता है एंड जो खेलने का यानी कोई खेलने का यूनिफॉर्म अलग होता है, तो वो सारे आपको यूनिफॉर्म जो है यहाँ पे मिल जाते हैं और स्कूल ही प्रोवाइड करता है एंड स्कूल की तरफ से जो है हर स्कूल में भी प्रोवाइड किया जाता है। तो इसकी फैसिलिटीज़ के बारे में आपने जान लिया और खाने वगैरह या फिर कोई भी इसमें कोई भी शिकायत आपको नहीं मिलेगी, बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ है, वो हर एक Sainik school में ऐसी फैसिलिटीज़ होती हैं। तो चलिए गाइस जान लेते हैं इसका जो ये कितने एरिया में फैला हुआ है। तो ये 84 एकर्स में जो है फैला हुआ है पूरा। एंड ये स्कूल सीबीएसई बोर्ड से है, बोर्डिंग स्कूल है, रेसिडेंटल टाइप। तो यहाँ पे जो है आपको हॉस्टल फैसिलिटीज़ तो मिलना ही है।
एंड अब बात करते हैं मेन इसकी चीज़ की, वो है फ़ीस। तो इसकी फ़ीस कितनी है? जो क्लास सिक्स में एडमिशन लेंगे उनके लिए है one lakh thirty three thousand four hundred twenty two rupees. And जो क्लास नाइन्थ में एडमिशन लेंगे उनके लिए one lakh thirty seven thousand eight hundred ninety seven rupees only. ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, अगर आप एक एक क्लास आगे जाते जाते हो, आपकी एक एक क्लास बढ़ते जाती है तो ज़्यादा से ज़्यादा जो फ़ीस में जो डिफरेंस आता है वो होता है एट हंड्रेड या थाउजेंड रुपीज़ का। इतना ही डिफरेंस होता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तो उस हिसाब से आप जो इसको अफोर्ड कर सकते हैं। एंड बाकी जो है इसमें ज़्यादा आपका जो अगर आपको लग रहा है कि वन लाख कुछ ज़्यादा ही है, ये एक साल का है, महीने का नहीं बता रहा, एक साल का है। तो ये ये फ़ीस जो है ये अफोर्डेबल है, यानी कि आप देखो तो यहाँ पे खाने पीने की व्यवस्था और प्लस हॉस्टल्स वगैरह मिल रहे हैं, तो ये अफोर्डेबल है, इतना तो आप आराम से जो है अफोर्ड कर सकते हैं। तो गाइस अब जो है मैंने आपको बताया था कि मैं इसके एवरेज मेरिट भी बताऊंगा। तो मैं पिछले साल की अगर मेरिट बताऊं तो इसके पिछले साल की जो मेरिट गई है वो गई है 300 में से 211, यानी 300 में से 211 इसके पिछले साल के मेरिट है। तो इस हिसाब से पता लगा सकते हैं कि अगर आपका बच्चा 200 से लेकर 220 तक मार्क्स लेके आता है 300 में से, तो आपके बच्चे का सिलेक्शन होना पक्का है। और ये मेरिट जो है ये जनरल के हिसाब से है, यानी कि आप पता लगा सकते हैं इससे हिसाब से कि यहाँ पे ओबीसी या फिर एससी एसटी वगैरह इन सब का मेरिट और थोड़ा जो है इन सब के मार्क्स थोड़े और कम आते हैं तो हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती। तो इतने मार्क्स जो है आप आराम से ला सकते हो। और यहाँ पे सीट्स जो हैं क्लास सिक्स के लिए वो हैं हंड्रेड एंड जो क्लास नाइन्थ के लिए सीट्स हैं वो थर्टी हैं। मैं आपको एस्टिमेट सीट बता रहा हूँ, करेक्ट सीट नहीं बता रहा। तो ये इतनी है, तो आराम से जो है अगर क्लास सिक्स में फॉर्म भरते हैं तो हो जाता है। एंड क्लास नाइन जो है वो थोड़ा सा आपको हार्ड पड़ेगा, बट अगर आप वहाँ कोशिश करें तो वहाँ भी हो जाएगा। तो मैंने इस video में आपको इतना सब कुछ बता दिया। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, या फिर आप यहाँ पे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। आपको जो है नीचे लिंक मिल जाएगा, उसके थ्रू जाके कर सकते हैं, अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू भी जाके कर सकते हैं। एंड अगर video अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। मिलते हैं किसी और ऐसी अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।